नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आरपी वर्मा आप देख रहे हैं बरेली देहत्मी चैनल इस वक्त हम पहुंचे हुए हैं बरेली के थाना छेत्र बिशारत इंद के गाउं बेंटा पुजर योगी बिजे देवनाथ ब्रिगेट कारेले पर आज सहीद चंद सेगर आजाद की बड़ी संक्या में यहां पर लोगों ने चंद सेगर आजाद की पुन्त थी की जो भावपूर्ण सिर्धान जली थी उसमें हिस्सा लिया और यहां के जो योगी बिजे देवनाथ ब्रिगेट के जो अद्यक्ष हैं योगी बिजे देवनाथ हमारे साथ हैं आईए हम उन से जानतें आकिर क्या संदेश देना चांतें और यहां पर जो आप एक संत होते हुए भी आपने चंद सेकर आजाद की जो पुन्त थी मनाते हैं महराद जी जैसा कि मैंने देखा तमाम संत हैं और तमाम जो बड़ी हैं इस तरह के जो प्रोग्राम जो आप कराते हैं आपने जो चंद सेकर आजाद जी जो देश के लिए उन्होंने कुरवानी दी उनकी पुन्नितिती बना रहे हैं अलग तरह का आप संदेश कारिकम करा आपने इस स्वाल किया, इस स्वाल का जुआ अब में देखता हूं, बात ऐसे देखिए हम मात्मा हैं और एक मात्मा, मात्मा का महान आत्मा, और एक योगी हैं भाई, सन्यासी हमारा कार्या न, ये नहीं कि खाया, पेट बरलिया, बजन करया, इधर की उधर करती, ये एक योगी का करम यह होता है, दूसरे के दुख दरत दूर करना, और समाज को एक अच्छा आइना, शिक्षा परदे, शिक्षा देना, अच्छी शिक्षा देना, और भई एक बाद बताओ, यह विचारा नहीं ना, अमारी खातिर, आज जो हम खुली आवामें, सांस ले रहे ह हैं, सारे, आज यह प्तर कारिता कर रोिए इसकी बद़ूलत कर रहे हो बई, इसकी बदूलत कर रो Legis, ऐगर angrade, अच्छा चान को आज होता ह। तो, आपके उक All pace, मेर, को कातनी बात भाद बहता है, जो आज हमें बोलने का दिकार दिया, आँए अपने回去 कन पठी पे आजाद जी मोटे और में बता देता हूं, जो आपके माहना इस नोज़वान नउजवान है, कोई भी है, मौनको जगानी का परियास में लगा रहता हूं दिन रात, बही कुछ जगे कुछ ना जगे और जिनकी खूनों में रगों में नसों में गरम खून होता है और देजवक्ति का खून वरा होता है वही लोग ये काम करते हैं और मैं 2006 से इन ऐसे करेकरमों को सक्रिये करता आया हूँ माराज जी जैसा की अभी आपके द्वारा जो नसा मुक्त युवाओं को रहने के लिए संदेश दिया गया लेकिन जिस छेतर में आप रहते हैं ये छेतर नसा के लिए बदनाम छेतर है तो इसको लेकर आपके द्वारा क्या मोहिम चलाएगी गीए लला बेटा देखिए सबसे पहले आपको बता देता हूँ कोई दारू पीने वाड़ा होता है मैं उसे ये कहता हूँ बेटा आप सराब छोड़ दो वो आदमी ये कहता है गुरू जी आप छुड़वा दो मैं उसे ये कहता हूँ कि बई कुछ परियास में करूँगा कुछ परियास आप करें और में नसा करने मुझे पता लगता कि फ़लान आदमी बेच आए देखा कि तो कोई न बेचता है ठीक है दिखा कि नसा कोई न बेचता है लेकिन जहां जहां मुझे सक होता हूं मैं उनको समझाता हूं यह केवल नास की जड़ है और कुछ नहीं है लोग बरबाद हो चुके हैं तो क्या आपका जो पडोसी गाउं है जलाल नगर जिसे कहते हैं तो अभी तक क्या इसमें कोई संक्या गटी है या बिल्कुल समापत हूए या इस तरह के लोग अभी वी हैं आपको बता देता हूं बहुत अच्छी बात सबसे पहले हमारे ग् में नसी की बिकरी नहीं होती और दूसरे आजाओ पडोसी गाउं जलाल नगर में इसमें पहले बहुत तकड़ा नसा होता था इसमें जो पहले तूटकड़ पूटकड़ में जो दस बीस पचा सो का पान सो का बीच्छा करते हैं बंद हो चुकी हैं अब अगर कोई मोटा का करता है जो भी नसा पता का करता है वो मैंने पहले भी का कि वो हमें बता के नहीं करेगा चौर जिससे समाज में जो तमाम तरह की बुराईया है वो दूर हूँ बेटा देखिए नई हो या पुरानी मैं एक योगी हूँ और मैंने बता है योगी का करम बिगड़े हुँ को और बठके हुँँ को लाइन पर लाना होता है उनको शिक्षा देना होता है और मतलब में नीचे तत्पे के दवा जो व्यक्ति दवाई जाती है उनको समाज में उपर लाना होता है वर अश्टा चाहर के खिलाब लड़ना होता है वो करम मेरे जारी हैं और लड़ता रहूंगा और जो भी आपके चैनल के मादम से युवा खासकर युवा बरको हाथ जोड़के बिनती है मेरी आप लोग कुछ नहीं नसे में सटे में कट्टे में या आसकी में कुछ भी नहीं है मेरे बच्चो आप लाइन पर आजाओ और अपने गर का बला करो बगवान का बजन करो और अपने बच्चों को पढ़ाओ लिखाओ अपनी जो पच्चे पढ़ते हैं वो नसे करते हैं उनसे छोड़ दें और चंदर से कर आजाद की तरें अगर इसक करना है तो भी पढ़ने वाले अपनी किताबों से करें देश से कर यह लेकिन नसे सिप्रीम मत करें जिस चीज से बरवाती होती है उससे नहीं करें देखिए दोस्तों हम अभी आपको जो खबर दिखा रहे थे वो आस्रम और जो कारेले है योगी विजय देवनात महराज का जो राश्टी कारेले है बेटा बुजर्म वहां से हम आपको पुरेट रहेंगे देखते रहे वरेली द्याद में उसे वरेली देखते नहीं चाहिए